तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel coin old is gold में। तो दोस्तों, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वो बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं पाँच रुपए के दो ऐसे सिक्कों के बारे में जो कि आपके पास है तो आपको वो माला माल बना सकते हैं। अगर अभी तक आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी है जो कि मैंने पाँच रुपए के एक रेयर और वैल्यूबल कॉइन के बारे में बनाई थी, तो आप मेरी वो वीडियो मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूं पाँच रुपए के दो सिक्कों के बारे में। तो पहला सिक्का आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है एक पाँच रुपए का नौ ग्राम वजन का रेयर कॉपर निकल का सिक्का। दोस्तों, समय समय पर मैं आपको ऐसे वैल्यूबल कॉइन्स के बारे में बताता हूं जो कि आज़ादी से पहले बने थे या आज़ादी के बाद बने थे। मैं खुद एक कॉइन कलेक्टर हूं, कॉइन पर रिसर्च करता हूं, स्टडी करता हूं, जो भी मेरे पास जानकारी है मैं आपको शेयर करता हूं। तो मेरी वीडियो के माध्यम से भारतीय सिक्कों की जानकारी आपको मिलती है जो कि वैल्यूबल है, जिन सिक्कों की आपको कलेक्शन करनी चाहिए। तो अगर ये वीडियो आपको यूजफुल लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अब जानते हैं पाँच रुपए के उस रेयर कॉपर निकल के सिक्के के बारे में। और दोस्तों, आज की ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाली है क्योंकि इसमें मैं जानकारी देने वाला हूं आपको पाँच रुपए के श्रम जगत के वर्ल्ड्स ऑफ वर्क के कॉपर निकल के अलग अलग मिंट्स के सिक्के के बारे में। ये जो पाँच रुपए का वर्ल्ड्स ऑफ वर्क ILO, जिसको हम ILO कहते हैं, उन्नीस सौ चौरानवे का नौ ग्राम वजन का कॉपर निकल का सिक्का, इसका साइज है तेईस एम एम, शेप है इसकी राउंड, एजेस देखेंगे तो सिक्योरिटी एजेस देखने को मिलते हैं। ये सिक्के भारत की तीन अलग अलग मिंटों से ढाले गए थे, बॉम्बे, हैदराबाद और नोएडा। अगर बात करें हैदराबाद और नोएडा मिंट के सिक्कों की, हैदराबाद और नोएडा मिंट के सिक्के थोड़े स्केयर की कैटेगरी में आते हैं। यूएनसी कंडीशन में उन सिक्कों की बात करें तो उनकी कीमत करीब चल रही है हजार रुपये से लेकर बारह सौ रुपये तक होती है। वहीं बात करें बॉम्बे मिंट के सिक्के की, तो बॉम्बे मिंट का सिक्का कॉमन की कैटेगरी में आता है, लेकिन यूएनसी कंडीशन में उसकी कीमत भी करीब करीब सौ रुपये चली जाती है। आपको अपने कलेक्शन में ये सिक्के जरूर ऐड करने चाहिए क्योंकि समय समय के साथ इन सिक्कों में तेजी देखने को मिल रही है। अगर कभी ये सिक्का आपको सर्कुलेशन में दिख जाए तो हैदराबाद और नोएडा मिंट का उन सिक्कों को आप अपने कलेक्शन में ज़रूर ऐड कर लेना। आने वाले समय में इन सिक्कों की वैल्यू और ज़्यादा बढ़ जाएगी। अब बात करते हैं दोस्तों पाँच रुपए के दूसरे सिक्के के बारे में जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये है पाँच रुपए का commemorative coin Lal Bahadur Shastri birth century. ये जो पाँच रुपए के सिक्के जारी हुए थे, इसकी भी मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा इस वीडियो में।
अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। काफ़ी सारे मेरे सब्सक्राइबर हैं जो ऐसे पाँच रुपए के अलग अलग कॉम्बिनेटिव कॉइन से रिलेटेड मुझसे क्वेश्चन करते रहते हैं। उन्हीं में से एक ये सिक्का है पाँच रुपए का लाल बहादुर शास्त्री का, क्योंकि ये कॉइन अलग अलग मेटल में आए थे। काफ़ी सब्सक्राइबर ऐसे हैं जो मेटल वाइज वैल्यू जानना चाहते हैं, क्योंकि बहुत से ऐसे कॉइन्स हैं जो कि स्टेनलेस स्टील और कॉपर निकल में भी आए थे। तो बहुत सारे सब्सक्राइबर ऐसे भी हैं जो कि ये सोचते हैं क्या कॉपर निकल के सिक्के, हर कोई सिक्का महंगा होता है जो कॉम्बिनेटिव में जारी हुआ है, स्टेनलेस स्टील के सिक्के की वैल्यू कम होती है। तो ऐसा नहीं है। इस वीडियो को आप पूरा एंड तक देखिए, स्टेनलेस स्टील के और कॉपर निकल के दोनों सिक्कों की वैल्यू बताऊंगा, कौन सा सिक्का कौन सी मिंट से जारी हुआ था। सबसे पहले बात करूंगा 2004 में बने कॉपर निकल के लाल बहादुर शास्त्री के कॉइन के बारे में। कॉपर निकल की धातु से बना ये 9 ग्राम वजन का सिक्का है, जिसका साइज है 23 एम एम, शेप है इसकी राउंड। कॉपर निकल का ये सिक्का सिर्फ और सिर्फ कलकत्ता मिंट से जारी किया गया था। और अगर यूएनसी कंडीशन में इस कॉइन की बात करेंगे तो यूएनसी कंडीशन में इस कॉइन के आपको मिल जाएंगे पाँच सौ रुपये से लेकर छः सौ रुपये आज की डेट में। आगे चलकर 2-3 साल में इस कॉइन के जो रेट पहुंचेंगे वो पहुंचेंगे बारह सौ रुपये से लेकर पंद्रह सौ रुपये। ये जो डीप इंफॉर्मेशन मैं आपको अभी दे रहा हूं तो समझ सकते हैं कि आपको कोई यूएनसी कंडीशन में पाँच सौ रुपये में जो सिक्का मिल रहा है, आगे चलकर सोचिए वो कॉइन कितना रेयर की कैटेगरी में आ सकता है। अब जो अगला कॉइन है स्टेनलेस स्टील की बात करते हैं, इसकी वैल्यू भी जान लेते हैं कितनी वैल्यू है। और जो सब्सक्राइबर मेरे से पूछते रहते हैं कि आज की वीडियो में समझ आ जाएगा लाल बहादुर शास्त्री का कॉइन रेयर है या नहीं है। अब जो अगला कॉइन है वो है स्टेनलेस स्टील का 2004 में बना लाल बहादुर शास्त्री का ये सिक्का, जिसका वजन है 6 ग्राम, कॉपर निकल वाले का 9 ग्राम है, इसका 6 ग्राम है, साइज है इसका 23 एम एम, शेप है इसकी राउंड। स्टेनलेस स्टील का ये कॉइन कलकत्ता और हैदराबाद मिंट से जारी हुआ था। दोनों ही मिंट के सिक्के कॉमन और नॉर्मल हैं, आसानी से मिल जाते हैं। सर्कुलेशन में भी ये इजीली देखने को मिल जाते हैं। इन दोनों में से कॉपर निकल का सिक्का वैल्यूबल है कलकत्ता मिंट का। ये एक वैल्यूबल और कलेक्टेबल कॉइन है जो आपको कलेक्शन में रखना चाहिए। हर कॉइन्स में कुछ ना कुछ खास बात होती है जो वैल्यूबल कॉइन होता है। सिर्फ ये जानना होता है कि उसमें क्या खास बात है, वैल्यू इतनी ज़्यादा कॉइन्स की क्यों हो जाती है। और दोस्तों मैं आपको कुछ और बात बताना चाहता हूँ। कुछ यूट्यूबर अपनी वीडियो में कॉइन्स के प्राइस बहुत कम बता रहे हैं, जो कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। इन लोगों को सेटिंग होती है, एग्जीबिशन में अपने डीलर बिठाते हैं, वहाँ पर आप लोगों को बोल रहे हैं कि कॉइन्स और सिक्के बेच दो, आप बेचने तो एग्जीबिशन में ही जाओगे ना, तो वहाँ उनकी सेटिंग होती है, रेयर कॉइन्स आपसे ले लेंगे, ये चीज़ समझिए। अभी आपको बोल रहे हैं कि इसलिए क्योंकि दिल्ली एग्जीबिशन लगने वाली है। आप अलर्ट हो जाएं, बिल्कुल भी अपना कोई भी रेयर कॉइन सेल ना करें। ये आपसे कम दामों पर ले लेंगे, जब इनके पास माल आ जाएगा तो ये रेयर कॉइन बोल देंगे। इसलिए आप ऐसे यूट्यूबर से बचिए जो आपको गलत जानकारी दे रहे हैं। भविष्य में आपका नुकसान ना हो कुछ यूट्यूबर की वजह से जो आपको गलत जानकारी दे रहे हैं। मैं लिख के दे सकता हूँ, ये ये यूट्यूबर कॉइन्स के रेट बहुत कम बता रहे हैं। आप इन लोगों की वीडियो बिल्कुल भी ना देखें, ये आपका माइंड वॉश कर रहे हैं, बिना प्रूफ के वीडियो बना रहे हैं, कुछ भी बोले जा रहे हैं। अपने चैनल पर कोई भी लॉजिक नहीं है, उसका क्या मतलब निकलता है उसको भी ये नहीं पता। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपके लिए रोज़ ऐसी नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।